Hey guys, what's up everyone, welcome back to the channel. This is Shivam Dwivedi and you are watching Economics Easy Hai। दोस्तों आज के इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं अपने पास chapter number 5 that is planning in India. और आज की क्लास में जो हम टॉपिक पढ़ेंगे that is independent evaluation office और पढ़ेंगे प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन और development monitoring and evaluation office. मतलब आज हम ये तीन टॉपिक पढ़ेंगे, यानी तीनों ऑफिसेस के बारे में पढ़ेंगे। और दोस्तों मैं एक राज की बात बताऊं, ये इतना ज़्यादा ईजी है कि मैं आपको बता नहीं सकता। बस आपको बेस पता होना चाहिए, मतलब आपके बेसिक्स अगर स्ट्रॉन्ग है ना तो ये टॉपिक कुछ भी नहीं है, हलवा है हलवा। तो चलो मैं आपका बेस बनाता हूँ, फिर इस टॉपिक के बारे में हम एक एक करके डिस्कशन करेंगे। वैसे मैं बता दूँ हमारी बुक के अंदर ये टॉपिक कुछ आपका इस तरीके से गिवन है। अगर आप देखो बुक को डायरेक्टली पढ़ोगे ना तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको आ सकती है। ये देखो आपका टॉपिक जो है वो यहाँ से स्टार्ट होता है independent evaluation office से, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि जब मैं आपको बेस बताऊंगा तो आपको दिक्कतें नहीं आएंगी। तो चलो बेसिक से अपना स्टार्ट करते हैं। बेस बताऊंगा, बेस से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। अगर आप हमसे सारी क्लासेस ले रहे हो, रमेश सिंह की हम कंप्लीट लेक्चर्स इसमें डाल रहे हैं, तो आपको अच्छे से पता होगा कि बेस बनाना हमारे लिए कितना ज़्यादा ईजी हो जाता है। चलो सुनो मेरी बात, क्या है। सबसे पहली चीज़, आपने एक चीज़ देखा, सन 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद फिर हमने अपनी इकॉनमी को पटरी पे लाने के लिए कई सारे रिफॉर्म्स करने की कोशिश किया, कह लो कई सारे प्लान्स लाने की हमने क्या किया, कोशिश किया। तो हमने उन प्लान को इवेलुएट करने के लिए या प्लानिंग को बनाने के लिए हमने एक कमेटी बनाई जिसका नाम है प्लानिंग कमीशन। और ये जो प्लानिंग कमीशन की जो कमेटी है ये हमने बनाई थी सन 1950 में। कब बनाई थी? 1950 में, ठीक है। आज़ादी के 3 साल बाद हमने ये प्लानिंग कमेटी इसमें बनाई थी। अब जब ये प्लानिंग कमीशन हमने इसमें बनाया तो प्लानिंग कमीशन ने क्या किया, बेसिकली 3 प्रोग्राम लेकर आई। कितने प्रोग्राम लेकर आई? 3 प्रोग्राम्स को लेकर आई, जिसमें एक प्रोग्राम था आपका 5 ईयर प्लान। आपको पता होगा पंचवर्षीय योजना, जो कि सबसे पहला प्लान जो है वो 1 अप्रैल 1951 में है, जो कि खत्म होता है 31 मार्च 1956 को। तो 5 ईयर प्लान चले, हमारे पास लगभग 12वां प्लान आया, इसके बाद 13वां प्लान नहीं आ पाया क्योंकि हमने इसको चेंज करके niti aayog बना दिया प्लानिंग कमीशन को। फिर हमने एक और प्लान लॉन्च किया उसी टाइम पर, that is 20 point programme. 20 point programme, इसको शॉर्ट में हम 20 का TPP बोलते हैं। क्या बोलते हैं? TPP, 20 point programme. इसके अंदर टोटल 20 पॉइंट थे जिन पर हमने फोकस करके अपनी इकोनॉमी को सुधारने की कोशिश की। इसके बाद हम अपने पास लेकर आए थे MP LADS को। MP LADS का मतलब है member of parliament local area development scheme, जिसके तहत अब जाके मेंबरों को 5 करोड़ रुपए हर साल दिया जाता है अपने लोकल एरिया को डेवलप करने के लिए। स्टार्टिंग में ये जो रकम थी वो 1 करोड़ थी, फिर बढ़ के 2 करोड़ हुई और फिर बढ़ के अब जो है वो 5 करोड़ होगी। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से पिछले 2 सालों से इस चीज़ को अभी होल्ड कर रखा है और इस पैसे को अलोकेट नहीं किया गया, ताकि इस पैसे को गवर्नमेंट बचा के, सेंट्रल गवर्नमेंट बचा के जो भी कोविड-19 पेंडेमिक की सिचुएशन है उससे इस पैसे की भरपाई की जा सके। तो कुल मिला के प्लानिंग कमीशन ने इंडिया को रिवाइव करने के लिए पंचवर्षीय योजनाएं चलाई, 20 पॉइंट प्रोग्राम चलाए और MP LADS चलाए, जिससे कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी के अंदर सुधार हुआ। लेकिन हम ये नहीं कहेंगे एक ड्रास्टिक चेंज आया, बट हाँ एक मैसिव चेंज जरूर आया। बट क्या होता है कि जब हम ये कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो भाई हमें कैसे पता चलेगा कि 5 ईयर प्लान जो है वो कितना सक्सेसफुल और कितना फेलियर है?
20 पॉइंट प्रोग्राम कितना सक्सेसफुल रहा, कितना फेलियर रहा, हमें कैसे पता चलेगा? तो इसके द्वारा की जाने वाली जो एक्टिविटीज़ हैं उसको अब हमें क्या करना पड़ेगा, एग्जामिन करना पड़ेगा। एग्जामिन कह लो यानी निरीक्षण करना पड़ेगा और इवेल्युएट करना पड़ेगा कि कितने परसेंटेज जो हमने सोची थी, जो हमारा एस्टिमेटेड फिगर था कि हम इतना काम कर लेंगे और हमने कितना किया रियलिटी में। तो इन सबको एग्जामिन और इवेल्युएट करने के लिए हमने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई। ये बिल्कुल वैसे ही है कि आपने क्लास में टेस्ट दिया और आपके नंबर पता लगाया जा रहा है, जिससे आपको एक आइडेंटिफाई किया जा रहा है कि आपने पूरे साल क्या पढ़ा और कितना नहीं पढ़ा। समझ आ रही बात? तो प्लानिंग कमीशन ने जो भी काम किए अपने प्लान्स बना बना के, वो उसमें कितना सक्सेसफुल रही, कितना वो फेलियर रही, इसके लिए हमने एग्जामिन करने के लिए एक अथॉरिटी बनाई। सबसे पहली जो हमने अथॉरिटी बनाई थी that is programme evaluation organisation. सबसे पहली कमेटी जो बनाई थी इसको इवेल्युएट करने की, that is programme evaluation organisation, जिसको शॉर्ट में आप PEO भी बोल सकते हो, ठीक है। अब ये जो हमने कमेटी बनाई थी, ये मैं आपको बता दूं अक्टूबर 1952 में बनाई थी। अब आप देख लो, जब हमने प्लानिंग कमीशन बनाया था 1950 में, तो उसके 2 साल बाद ही हमने इवेल्युएट करने के लिए क्या बना दी, एक अलग ऑर्गेनाइजेशन बना दिया। इसका काम कोई प्लानिंग करने का नहीं है, इसका काम सिर्फ और सिर्फ प्लानिंग कमीशन के द्वारा किए गए कामों को इवेल्युएट करके ये बताना कि उसने कितना परसेंटेज काम कंप्लीट कर लिया और कितना परसेंट वो अनसक्सेसफुल है उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में। अब क्या हुआ कि इसका काम था इवेल्युएट करने का। अब इसने क्या क्या किया, इसने देखा एग्रीकल्चर सेक्टर में कितना काम हुआ, रूरल एरिया को डेवलप करने में कितना काम हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे कितना काम हुआ, फिशर पे, हेल्थ एक्टिविटी, फैमिली वेलफेयर और rural area development, tribal area development, social forestry, इन सब पे कितना कितना काम हुआ है, उसको पूरा एग्जामिन करने का काम किसने किया, इसने किया। किसने? प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन ने। बोलो क्लियर हुआ? पहले आपको मैं इतना पढ़ा दूं बुक से जिससे आपको समझ आ जाए, फिर मैं आपको दूसरा पॉइंट बताऊंगा। चलो जितना अभी हमने पढ़ा उसको जरा यहां पर देख लेते हैं। ये देखो, ये हमारा प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन, सबसे पहली और सबसे पुरानी ऑर्गेनाइजेशन यही जिसने प्लानिंग कमीशन के बनाए हुए प्लान्स को इवैल्यूएट करने का काम किया। तो लिखा हुआ है the planning evaluation organisation जो इस्टेब्लिश हुआ था अक्टूबर 1952 को, और आपको पता है 1950 में तो प्लानिंग कमीशन बना था, 2 साल बाद हमने इसका गठन किया। एज अ इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो जनरल गाइडेंस और डायरेक्शन पे चलती है, जो कि किसके प्लान्स को एग्जीक्यूट करने का काम करती है, प्लानिंग कमीशन के प्लान्स को इवैल्यूएट करने का काम करती है। ये कि स्पेशल टास्क इसको दिए गए, इसके अलावा इसका और कोई काम नहीं है। ये क्या क्या चीज़ें देखती है, ये अपने पास एग्रीकल्चर कॉपरेशन देखती है, rural areas, industrial, fisher, health, family welfare, rural development, rural electrification, public distribution, tribal development, social forestry, इन सब चीज़ों को देखने और इवैल्यूएट करने का काम करती है। और इनका मेन काम क्या होता है, मेन काम सुनो, सबसे पहले ये देखिए कि परफॉर्मेंस कितनी रही, कितना काम हुआ कितना नहीं हुआ। ये देखिए कि जो प्रोग्राम बनाए गए प्लानिंग कमीशन के द्वारा क्या वो सही से इंप्लीमेंट हो रहे हैं सब जगह या नहीं हो रहे हैं। तीसरा ये देखिए कि जो चीज़ हम सोच रहे हैं क्या वो इफेक्टिवली पब्लिक तक डिलीवर हो भी पा रही है नहीं। ऐसा तो नहीं कि प्लान सिर्फ कागजों के ऊपर और रियलिटी में ऐसा कुछ हो ही ना रहा हो डेवलपमेंट नाम की चीज़, तो वो हो रही है नहीं हो रही है, इंश्योर करने का काम किसका होगा? प्रोग्राम एवेल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन का होगा। चौथा ये देखेगी कि जो भी प्रोग्राम हो रहे हैं उससे सोसाइटी पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। ऐसा तो नहीं कि हम जो सोच रहे हैं इंपैक्ट पड़ना चाहिए वो इंपैक्ट पॉजिटिव ना पड़ के नेगेटिव पड़ रहा हो। तो ये बारे में सबके बारे में कौन इवेल्युएट करेगा? ये इवेल्युएट करेगा हमारा प्रोग्राम इवेल्युएशन ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इसके ऑब्जेक्टिव क्या है? इसके ऑब्जेक्टिव है कि सारे जितने भी प्रोग्राम्स होते हैं जो प्लानिंग कमीशन बनाते हैं उनको असेस करने का काम करेगा। ये आइडेंटिफाई करेगा उन सभी एरियाज को जिसमें प्लानिंग कमीशन की फेलियर है और प्लानिंग कमीशन की सक्सेस रही। सक्सेस रही तो क्यों रही और फेलियर रही तो क्यों रही और इसे कैसे सुधारा जा सकता है, उन सब चीज़ों पर ये काम करेगा। और ये एग्जामिन करेगा कि कौन कौन से मेथड्स जो है वो हमें लेने चाहिए जिससे कि हम पीपल की डेवलपमेंट कर पाए एक सही तरीके से। और आपको ये लाइन मैं आपको बाद में बताऊंगा, इस लाइन जो पैराग्राफ लिखा हुआ ना हाईलाइट किया हुआ है इसके बारे में बाद में बताऊंगा। पहले ये बताओ आपको प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन का समझ आ गया, ये फर्स्ट प्रोग्राम था। चलो ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके बाद की कहानी। अब इसके बाद क्या होता है कि प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसकी कुछ खामियां थी। खामियां क्या थी कि कहने को तो ये ऑर्गेनाइजेशन बना दिया लेकिन फिर भी ये प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर पा रहा था, जिसके चलते फिर हमने इसको हटाकर हमने एक और ऑर्गेनाइजेशन बनाया और उसका नाम दिया independent evaluation office. हमने क्या नाम दिया? Independent evaluation office, जिसको शॉर्ट में IEO बोलते हैं। और ये हमने कब बनाया? ये हमने अपने पास बनाया फरवरी 2014 के अंदर। यानी ये अभी आप समझ लो ज़्यादा साल नहीं हुए, मतलब एक डिकेड तो कंप्लीट हो चुका है, बट बहुत एक मैसिव अभी चेंजेस नहीं आए। तो अभी रिसेंटली जो अगर हम देखें तो अब प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन को बंद करके हमने इसको किस में कन्वर्ट कर दिया? independent evaluation office में। बल्कि हमने इस वाले से कहीं ज़्यादा पावर हमने इसको दे दी। अब इसका मेनली काम क्या था? इसका वही सेम काम था कि ये देखेगी कि जो भी चीज़ हो रही है प्लानिंग कमीशन के द्वारा उसके लिए कौन अकाउंटेबल है। कौन अकाउंटेबल मतलब कौन जवाबदेही है। कल को ये काम नहीं हुआ तो कौन वो व्यक्ति जिसके पास हम जाएंगे और कहेंगे तुमने ये काम नहीं किया, कौन अकाउंटेबल है। और क्या जो चीज़ें इसको बोली गई थी क्या वो उसके पास होंगी? हाँ, देखो जो काम ये करता था वो काम सेम ये करेगा, प्लस इसके पास एक और चीज़ क्या आ गई, अकाउंटेबल। अब ये जवाबदेही कौन देगा ये बारे में बात की गई। अब बात करते हैं इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन के जो मेन गवर्निंग अथॉरिटी चेयरपर्सन है वो कौन होते हैं? प्लानिंग कमीशन के ही चेयरपर्सन होते हैं। मैं आपको बता दूं प्लानिंग कमीशन का चेयरपर्सन कौन होता है? आप लोग कमेंट करके बताओ, वीडियो को पॉज करो, कमेंट करके बताओ प्लानिंग कमीशन का चेयरपर्सन कौन होता है। तो मैं बता दूं प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो अगर इसके चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर है तो इसके भी चेयरमैन कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर ही होंगे। आई बात समझे। और इसके अंदर जो बाकी जो डायरेक्टर जनरल्स होते हैं उनका जो टेन्योर होता है वो लगभग 3 साल तक का होता है, लेकिन हम उसे बढ़ा के 5 साल तक भी कर सकते हैं। यानी मैं बात कर रहा हूँ इसको चलाने वाले कमेटी मेंबर्स की, जिसे हम डायरेक्टर जनरल बोलते हैं। क्लियर है? चलो ठीक है, अब इसके बारे में भी पढ़ लेते हैं इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन ऑफिस के बारे में। तो ये रहा, ये सेकंड ऑफिस है, इसलिए मैंने यहाँ पर 2 लिखा हुआ है, independent evaluation office. तो लिखा हुआ है independent evaluation office जो है, जिसको हम शॉर्ट में IEO बोलते हैं। इसकी शुरुआत कब हुई थी? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फरवरी 2014 में की थी। इसका ऑब्जेक्टिव था कि पब्लिक के लिए कौन जवाबदेही होगा कि ये काम हुए और नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए इसके प्रति। तो समझ आ गया। ये जो IEO office है ये एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है और इसमें क्या है, प्लानिंग कमीशन के जो गवर्निंग अथॉरिटी है वो सेम इसमें चेयरपर्सन के रूप में काम करते हैं। इसमें डिप्टी चेयरमैन होता है प्लानिंग कमीशन वाला ही, और फुल टाइम डायरेक्टर जनरल होते हैं जो कि मेंबर्स इसमें सेलेक्ट किए जाते हैं जिनका कार्यकाल 3 से 5 साल तक के लिए होता है, ठीक है। अब इसमें मेन एम क्या होता है, इस ऑफिस का मेन काम क्या है? तो पहला काम तो है कि ये इंप्रूव करेगा एफिशिएंसी गवर्नमेंट की, क्योंकि गवर्नमेंट को बताएगा कि आपके द्वारा प्लान जो है वो सही से एग्जीक्यूट हो रहे हैं नहीं हो रहे, और अगर नहीं हो रहे तो उसके पीछे क्या रीजन है जिनमें सुधार करनी चाहिए। दूसरा, ये गाइडलाइंस और मेथोडोलॉजी डिसाइड करेगा किसी भी काम को करने के लिए। मतलब अगर हमने देखा कि अगर हमें गरीबी को दूर करना है गाँव के अंदर, तो गाँव के अंदर गरीबी को दूर करने के लिए जो हम स्कीम्स चला रहे हैं, क्या रियलिटी में उस स्कीम का फायदा जो है बेनिफिशियरी तक पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा, और अगर वो नहीं पहुँच रहा तो उसके पीछे के जो रीजन्स हैं उनको इवेलुएट करेगा और लोगों तक ये जानकारी पहुंचाई जाएगी एडवर्टाइजमेंट कैंपेन्स वगैरह करके। इस तरह से लोगों को अवेयरनेस फैलाई जाएगी कि हाँ आप इस प्रोग्राम का फायदा उठाओ। तीसरा, इसमें कनेक्ट किया जाएगा इंडिया को इंटरनेशनल तरीके से। मतलब हमने ये जो तरीके निकाले ये हमने बेसिकली क्या है ना, हमने भी ये कहीं से सीखे हैं। मैं आपको बताऊँ कहाँ से सीखा, वर्ल्ड बैंक से हमने ये सीखा है, जिसमें department of international development authority बनाई गई थी जो वर्ल्ड बैंक के द्वारा किए गए कामों को इवेल्युएट करती थी। हमने उनसे इंस्पायर्ड होकर इसको स्टार्ट किया और कहते हैं कि हमारे जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन वो इंटरनेशनल लेवल वाले होते हैं, क्योंकि हम उनको बेस मान के जो है चीज़ों को बनाते हैं। इस वजह से इसके मेन फीचर क्या है कि ये जो है अपने पास ये एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है जो अच्छे से काम करती है और ये बताती है, इंश्योर करती है कि हमारे यहाँ डेवलपमेंट सही तरीके से हो रही है नहीं हो रही है, और नहीं हो रही तो उसके पीछे के रीजंस बताती है। ये बताती है कि जो काम है वो सही हो रहा है नहीं हो रहा, उसके लिए वो कंसल्टिंग का काम करती है। काम सही नहीं हो रहा तो कंसल्ट करने का, हेल्प करने का काम करती है और एक फीडबैक देती है, फिर चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, जैसा भी हो वो फीडबैक देगी। दूसरा है ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस की काम बात करती है। टर्म्स ऑफ रेफरेंस का मतलब है अगर किसी काम को करने का तौर तरीका नहीं पता आपको तो ये आपको तौर तरीका बताएगा ताकि आप उस काम को सही तरीके से कर पाओ। अब आप ये सारी चीज़ें पढ़ लेना, क्योंकि मुझे पता है ये सिर्फ वेस्टेज ऑफ टाइम है, मतलब इन डेप्थ इतना ज़्यादा पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ओवरऑल पिक्चर आपको पता चल गई। पता क्या चल गई कि भाई independent evaluation office का काम चीज़ों को इवैल्यूएट करने का होता है, गवर्नमेंट के द्वारा बनाए गए प्लान्स को एग्जीक्यूट हो रहे नहीं हो रहे उसके पीछे ये काम करता है। क्या होता है सन 2015 में, जैसे 2014 में ये बना, 2015 के अंदर क्या हुआ, हमने प्लानिंग कमीशन को चेंज करके इसको और ज़्यादा एग्जीक्यूटिव पावर दे दी और इसका नया नाम कर दिया niti aayog. दोस्तों आप में से कितने लोग हैं जो niti aayog की फुल फॉर्म जानते हैं, नीति की, NITI की जानते हो तो कमेंट करके बताओ, देखते हैं कौन सा इसका आंसर देगा, ठीक है। फिर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा इसका सही आंसर क्या है, ठीक है। तो niti aayog हमने इसको रिप्लेस कर दिया, बल्कि niti aayog को बनाने के पीछे का रीज़न ये था कि हमने प्लानिंग कमीशन से कहीं ज़्यादा पावर इसको दे दी। ये सेंट्रली फंडेड था सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, यहाँ पर हमने सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों का इंटरवेंशन कर दिया जिससे कि डेवलपमेंट ओवरऑल हो पाए। आई बात समझ।
अब क्या हुआ कि जब 2015 में niti aayog आया तो niti aayog ने कहा देखो प्लानिंग प्रोग्राम तो वैसे भी खत्म हो गया, इंडिपेंडेंट मैं खत्म कर दूंगा क्योंकि मैं तो अपने तरीके से काम करूंगा, तो बात भी सही है। तो niti aayog ने क्या किया, इन दोनों को मिक्स कर दिया, यानी प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑर्गेनाइजेशन और independent evaluation ऑर्गेनाइजेशन दोनों को क्लब करके इसने एक नई अथॉरिटी बनाई जिसका इसने नाम दिया development monitoring and evaluation office. ये नाम आपको थोड़ा सा अच्छा लग रहा होगा देखने में, थोड़ा लंबा चौड़ा है और थोड़ा भारी भरकम सा लग रहा है, DMEO ये नाम रखा गया, development monitoring evaluation office. Same same मैं बता रहा हूँ, दोनों के जो काम थे डिट्टो सेम यही काम दिया, बस नाम को चेंज कर दिया गया। और अब ये किसको कौन कंट्रोल करेगा इसको niti aayog कंट्रोल। मतलब niti aayog द्वारा जो भी प्लान्स बनाए जा रहे हैं क्या वो सुचारू रूप से सही हो रहे हैं नहीं हो रहे, क्या उस पर काम चलाया जा रहा है नहीं चलाया जा रहा, कितना सक्सेस रेट है कितना फेलियर रेट है, तो niti aayog के द्वारा बनाए गए प्लान्स को कौन एग्जीक्यूट करेगा, कौन एग्जामिन करेगा, कौन देखेगा कि ये सही हो रहे नहीं हो रहे, development monitoring and evaluation office करेगा। बोलो आई बात समझे? ये सर हमें बिल्कुल आ गई। चलो अब इसको भी पढ़ लेते हैं, बुक से पढ़ लेते हैं, बात खत्म करते हैं। तो देखो development monitoring and evaluative office क्या है, ये क्या काम करता है, ये मर्ज कर दिया गया, मर्जिंग कर दिया किसको, PEO को और IEO को, दोनों को क्या कर दिया इन्होंने, मर्ज कर दिया। मतलब जो हमारे पास प्रोग्राम इवैल्यूएशन ऑफिस था और independent इवैल्यूएशन ऑफिस था, हमने इन दोनों को मर्ज करके क्या बना दिया, डेवलपमेंट मॉनिटरिंग इवैल्यूएशन ऑफिस बना दिया। कब बनाया? सितंबर 2015 में बनाया। और ये ऑफिस, ये जो मॉनिटरिंग अथॉरिटी है, ये प्लानिंग कमीशन के लिए काम करता है या niti aayog के लिए? बताओ। प्लानिंग कमीशन खत्म हो चुका था, ये काम करेगा niti aayog के लिए। अब niti aayog के क्या फंक्शन होता है, क्या होता है, ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। देखो ये टॉपिक दे रहा हूँ, ये नेक्स्ट क्लास में बड़ा ही डिटेल में डिस्कस करूँगा, इससे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं इस वजह से। अब इसका काम क्या है, ये काम करे मॉनिटरिंग का काम करेगा, ये देखेगा कि पॉलिसी सही से फ्रेम हो रही है नहीं हो रही, क्या उनका सही से एग्जीक्यूशन हो रहा है नहीं हो रहा। ये इवेलुएट करेगा कि जो भी रूल्स बने क्या उनका सही से इंप्लीमेंटेशन हो रहा है, जनरल पब्लिक तक उसकी सुख सुविधाएं मिल पा रही हैं या नहीं मिल पा रही, ये इन चीज़ों को इंश्योर करेगा। कौन? Development monitoring and evaluative office. बोलो क्लियर हो गया? तो आज हमने तीन चीज़ें अपने पास कंप्लीट कर ली। तो जो चीज़ हमने कंप्लीट कर ली अब उस पर एक बार टिक कर देते हैं, जिससे कि हमें पता चले कि आज का हमारा टारगेट कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ। तो देखो आज मैंने आपको इंडिपेंडेंट इवैल्यूएटिव ऑफिस करा दिया, प्रोग्राम इवैल्यूएटिव ऑर्गेनाइजेशन करा दिया और development monitoring and evaluative office करा दिया। सबसे पहले ये आया था 1952 में, फिर 2014 में ये आया था और 2015 में ये आया। तीनों की तीनों पॉइंट क्लियर हो गए। कोई डाउट है तो आप हमसे हमारी इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक आईडी दे रखी है, वहाँ पर आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, नहीं तो कमेंट सेक्शन पे भी आप छोड़ देना डाउट, मैं जब भी टाइम होगा उसका सही सोल्यूशन आपको दे दूंगा। और दोस्तों अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करो ताकि उनको रमेश सिंह की ये जो बुक है इसके कंप्लीट 21 चैप्टर की वीडियोस मिल जाए। मैं फ्री ऑफ कॉस्ट सारी की सारी वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब के ऊपर, प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, तो आपको कहीं और कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे सारी की सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी। और Indian Economy में रमेश सिंह को हम पूरा कंप्लीट करेंगे, ठीक है दोस्तों। आपका साथ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो प्लीज़ हमें इनिशिएट करने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब दबा के ठोकना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पीस आउट।